झारखंड में चुनावी समर का आगाज हो चुका है। कांग्रेस और जे ए एम ने अपनी जीत के लिए पूरी ताकत लगा दी है, तो वहीं भाजपा भी सत्ता वापसी के लिए पूरे संगठन को लगा दिया है। ऐसी ही एक रैली में shivraj singh chouhan ने कार्यकर्ताओं को अपने संबोधन में झारखंड में बांग्लादेशी घुसपैठियों का मुद्दा उठाते हुए राज्य सरकार पर निशाना साधा। उन्होंने कहा कि लोकसभा चुनाव की इस विजय के बाद झारखंड के विधानसभा चुनाव में महाविजय का संकल्प लेना है। संकल्प विजय का नहीं, महाविजय का लेना है। ये जरूरी है, इसलिए है कि हमारे प्राणों से प्यारे झारखंड को बचाना है। विजय इसलिए जरूरी है कि जनता को तबाही से बचाना है। विजय इसलिए जरूरी है कि सरकार में विदेशी घुसपैठिए अवैध घुसपैठ कर रहे हैं और ये सरकार अगर दोबारा आ गई तो ये मान लेना कि यहाँ के मूल निवासी अल्पसंख्यक हो जाएंगे। हम वोटों के लालच में झारखंड की अस्मिता के साथ खिलवाड़ नहीं होने दे सकते हैं। बचाना है झारखंड को, बचाना है हमारी संस्कृति को, बचाना है हमारे जीवन मूल्य को, बचाना है हमारी परंपराओं को। और इसलिए झारखंड में अब कोई सरकार आएगी तो वो केवल भारतीय जनता पार्टी की सरकार आएगी। कार्यकर्ताओं को संबोधन के दौरान shivraj singh chouhan ने हेमंत सरकार और राहुल गांधी पर भी जमकर निशाना साधा। उन्होंने हेमंत सरकार पर जनता से किए गए वादों को याद दिलाया और उनकी नाकामियों को बार बार से गिनाया। shivraj singh chouhan ने कहा कि झारखंड की डेमोग्राफी बदल रही है और मूलवासी अब अल्पसंख्यक होते जा रहे हैं। राज्य की विधि व्यवस्था का मुद्दा उठाते हुए उन्होंने कहा कि हत्या, दुष्कर्म और दूसरी आपराधिक घटनाओं पर उन्होंने हेमंत सोरेन पर जमकर हमला किया। हटिया विधानसभा क्षेत्र के कार्यकर्ताओं को shivraj singh chouhan ने तीन महीने जमकर मेहनत करने की नसीहत दी और विधानसभा चुनाव में महाविजय को लेकर प्रयास करने का संकल्प दिलाया। इतना ही नहीं, पूर्ववर्ती रघुवर सरकार की नारी शक्ति को लेकर चलाई गई योजनाओं को भी याद दिलाया। उन्होंने कहा कि मुख्यमंत्री हेमंत सोरेन ने रोजगार और नौकरी के नाम पर युवाओं को ठगने का काम किया है। कुल मिलाकर हटिया विधानसभा क्षेत्र के कार्यकर्ताओं को विधानसभा चुनाव की तैयारियों में जुट जाने का आह्वान कर वो दिल्ली लौट गए। shivraj singh chouhan ने कहा कि प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने यहां करोड़ों रुपए भेजे, जिससे घर घर पीने का पानी नल के पाइप से मिल जाए, लेकिन झारखंड के बहनों भाइयों को ये सुविधा नहीं मिल सकी। उन्होंने कहा कि हमने सुना है कि कुंभकर्ण छह महीने सोता था और छह महीने जागता था और छह महीने सिर्फ खाता ही रहता था। ये गठबंधन के दो कुंभकर्ण केवल रोटी नहीं खाते, ये बालू भी खाते हैं, ये खनिज भी खाते हैं, ये पहाड़ भी खाते हैं, ये केंद्र का भेजा पैसा भी खाते हैं और ये गरीबों के मकान भी खा जाते हैं।
इन्होंने झारखंड को तबाह और बर्बाद कर दिया है। विधानसभा चुनाव की तैयारियों को लेकर बीजेपी संगठन की मजबूती के साथ साथ हर मोर्चे पर अपनी तैयारी दुरुस्त करने के मूड में नजर आ रही है। हटिया विधानसभा क्षेत्र में चुनाव प्रभारी shivraj singh chouhan ने बूथ स्तर से लेकर मंडल स्तर तक के कार्यकर्ताओं का अभिनंदन किया और विधानसभा चुनाव में जीत को लेकर मेहनत करने का संकल्प दिलाया। इस दौरान हटिया विधानसभा के विधायक नवीन जायसवाल, रक्षा मंत्री संजय सेठ और सांसद दीपक प्रकाश भी मौजूद रहे।